Good morning student, welcome to C R international school online study system. बच्चों, आज हम बारहवीं कक्षा में आरोह पुस्तक से पहला पाठ पढ़ रहे हैं, जिसका नाम है आत्म परिचय। आत्म परिचय जो है वो कवि हरिवंश राय बच्चन जी ने लिखा है। आत्म परिचय का मतलब होता है आत्मा का ज्ञान या स्वयं का ज्ञान, यानी आपके मन के अंदर क्या चल रहा है या आप अपने मन से बातें कर रहे हैं तो आप क्या बताना चाहते हैं। अपनी आत्मा का परिचय दीजिए कि आपकी आत्मा के अंदर क्या चल रहा है, आपके मन के अंदर क्या चल रहा है। तो इसी कविता में भी, इस कविता में भी बच्चन जी ने अपने व्यक्तिगत जीवन यानी उसके पर्सनल जीवन में घटी हुई जो घटनाएँ हैं उनको उन्होंने छुपाया नहीं है, उनको उन्होंने सहज और अच्छे ढंग से ईमानदारी से सबके सामने व्यक्त किया है। हरिवंश राय बच्चन जी कहते हैं कि ये जो जीवन है एक मधु कलश है, ठीक है, अर्थात अमृत रूपी घड़ा है, और ये जो दुनिया है ये अमृतशाला है, अर्थात ये मधुशाला है। इसमें जितना आप अपने आप को डुबोगे ये उतना ही आपको दुनियादारी में उलझाएगी। अगर आप पूरी तरह से इस जीवन रूपी अमृत का आनंद उठाना चाहते हैं तो आपको जीवन में चाहे वो सुख हो, चाहे दुख हो, चाहे उतार चढ़ाव, कैसी भी परिस्थितियाँ आए, आपको हमेशा सहज भाव बने रहने की प्रेरणा देनी, प्रेरणा देते हैं। वो ये भी कहते हैं कि हमें दुनिया के संघर्षों से विमुख नहीं होना चाहिए, यानी कि दुनिया में बहुत सारे ऐसे उतार चढ़ाव आते हैं, संघर्ष आते हैं, परेशानियाँ आती हैं, परिस्थितियाँ आती हैं, तो हमें उनसे मतलब विमुख नहीं हो, हम उनसे छुटकारा नहीं पाएँ, हम उनसे पलायन नहीं करें, बल्कि उनको झेलने की हिम्मत हमारे अंदर आ जाए। अब वो कहते हैं कि केवल ये जो कविता है ये केवल मस्ती भरी कविता नहीं है, ये आपको एक प्रेरणा भी देती है कि समाज में जब आप रहते हैं तो जीवन की जिम्मेदारी उठाने के साथ साथ आप सामाजिक जिम्मेदारी उठाने के साथ साथ आप प्रेम से कैसे जी पाते हैं। क्या आपके भीतर भी ऐसा ही प्रेम रहता है या आप जिम्मेदारियों से उखड़ जाते हैं, विमुख हो जाते हैं, पलायन कर देते हैं? ऐसा नहीं होना चाहिए। यहाँ पर हरिवंश राय बच्चन जी ने अपनी आत्मा का परिचय देते हुए कहते हैं इस ये जो संसार है ये जाना जा सकता है, लेकिन अपने आप को जानना संसार से ज़्यादा कठिन है। व्यक्ति समाज का घनिष्ठ संबंध रखता है, इसलिए वो उससे विमुख नहीं हो सकता या उसके बिना, संसार के बिना व्यक्ति रह नहीं सकता। फिर भी उन्होंने अपनी कविता में परिचय देते हुए लगातार दुनिया से अपनी दुविधा यानी परेशानियाँ और उनके बीच में उनका कैसा संबंध रहा है, इसके बारे में उन्होंने इस कविता में बताया है। तो चलते हैं कविता पर। मैं जग जीवन का भार लिए फिरता हूँ, फिर भी जीवन में प्यार लिए फिरता हूँ। कवि बच्चन जी कहते हैं कि मैं जग जीवन, संसार यानी संसारिक जीवन का, संसार रूपी जीवन का भार का मतलब बोझ लिए फिर रहा हूँ। यानी मेरे पास जीवन का भी बोझ है और मेरे पास संसारिक जिम्मेदारियों का भी बोझ है। फिर भी, फिर भी का मतलब इसके बावजूद भी, अर्थात जीवन की जिम्मेदारियां भी और संसारिक जिम्मेदारियों के बावजूद भी मेरे जीवन में प्यार लिए फिरता हूँ। मेरे को इस जीवन से कोई शिकायत नहीं है, इस संसार से कोई शिकायत नहीं है, मैं फिर भी अपने जीवन में प्रेम लिए हुए घूम रहा हूँ। अर्थात मेरे हृदय में किसी के प्रति कोई नफरत की भावना नहीं है। मेरे जीवन में अभी भी प्रेम से परिपूर्ण है, मेरा मन अभी भी प्रेम से परिपूर्ण है। कर दिया किसी ने झंकृत जिनको छूकर मैं सांसों के दो तार लिए फिरता हूँ। यहाँ पर कवि ने अपनी प्रिय अर्थात पत्नी के लिए कहा है कि कर दिया किसी ने झंकृत जिसको छूकर, कि मेरे हृदय को, मेरे सांसों को, तार जो होते मेरे सांस के जो तार हैं, मेरा जो मन है, वो किसी ने, कोई था जो मेरे मन के अंदर आया और उसने मेरे मन के तार बजाए, अर्थात मन चंचल बनाया। अर्थात उसकी जो पत्नी है उसके लिए कह रहा है कि वो जब मेरे जीवन में आई तो उसने मेरे जीवन में एक नई दिशा दी, एक नई खुशियाँ दी, एक मेरे जीवन को झंकृत कर दिया, संगीत की तरह मधुर और क्या है मतलब सरल बना दिया। मैं सांसों के दो तार लिए फिरता हूँ, मैं उन्हीं सांसों के, यानी जो उसके साथ मैंने समय बिताया है, उन्हीं सांसों के दो तार अर्थात कुछ यादें मैं लिए हुए घूम रहा हूँ। अर्थात उनकी यादों के सहारे ही मेरा जीवन चल रहा है। उन दो यादों के कुछ पलों की यादें मुझे साथ लेकर अपने जीवन में आगे बढ़ने की प्रेरणा दे रही हैं। मैं निज उर में उद्गार लिए फिरता हूँ। कवि कहता है कि मैं निज का मतलब अपने, उर का मतलब हृदय में, उद्गार का मतलब मन के भाव। कवि कहता है कि मैं अपने हृदय में अपने प्रेम से परिपूर्ण भावों को, यानी मेरे जो मन की इच्छाएं हैं, उद्गार हैं, मन के भाव हैं, मैं उन्हें लिए हुए घूम रहा हूँ। मैं निज उर के उपहार लिए फिरता हूँ और मेरे हृदय में ये जो प्रेम रूपी उपहार है इसको लिए हुए मैं घूम रहा हूँ। अर्थात मेरे मन के अंदर प्रेम है और वो प्रेम रूपी उपहार जो मेरे मन के भाव हैं वो प्रेम में जागृत है और मैं उन उपहार को लिए हुए घूम रहा हूँ। अर्थात प्रेम मेरे साथ चल रहा है, मैं प्रेम को भूला नहीं हूँ, मैं प्रेम के साथ ही जीवन को जी रहा हूँ। मेरे मन में कोई निराशा नहीं है। मेरी पत्नी के जाने के बाद, मेरी प्रियतमा के जाने के बाद, फिर भी मैं उसी प्रेम से संसार में जी रहा। हालांकि मेरे जीवन में बहुत कठिनाइयाँ आई हैं, लेकिन फिर भी मैं प्रेम रूपी आनंद को नहीं छोड़ रहा हूँ, मन में वही प्रेम भाव भरे हुए जी रहा हूँ। है यह अपूर्ण संसार न भाता मुझको। अब कवि कहता है है यह अपूर्ण, अपूर्ण का मतलब होता है पूरा नहीं है संसार, ये संसार जो है पूरा नहीं है। क्यों? क्योंकि ये प्रेम से रहित है, स्वार्थी है, ये मतलबी है, इसलिए ये संसार मेरे को अधूरा लगता है। अपूर्ण का मतलब अधूरा है, न भाता मुझको, इसलिए ये मुझे अच्छा नहीं लगता है, क्योंकि अगर संसार में प्रेम ही नहीं होगा तो जीवन चलेगा कैसे? तो इसलिए कहते हैं ये संसार बड़ा स्वार्थी है, मतलबी है, इसलिए मुझे ये संसार अधूरा लगता है, इसलिए ये मुझे भाता नहीं है, ये मुझे अच्छा नहीं लगता है। मैं सपनों का संसार लिए फिरता हूँ। अब वो कहता है ये संसार मुझे अच्छा नहीं लगता, मेरा तो जो सपनों का संसार है, अर्थात जो मैंने संसार बसाने के जो प्रेम के सपने देखे हैं, संसार को प्रेम से चलाने के जो सपने देखे हैं, कहते मैं तो उनके साथ ही लिए हुए घूम रहा हूँ। अर्थात ऐसे संसार के सपने जो प्रेम से परिपूर्ण होगा, ऐसा सपने मैंने देखा था और उसी सपने को लिए हुए मैं आगे चल रहा हूँ। और ये संसार मुझे अच्छा इसलिए नहीं लगता क्योंकि ये अधूरा है, स्वार्थी है, अपनापन नहीं है इसमें, मतलबी है, इसलिए मुझे अच्छा नहीं लगता। मेरा तो अपने सपनों का ही संसार है, मैं अपने ही संसार के सपनों में खोया रहता हूँ, उसी के साथ लिए हुए उसे घूम रहा हूँ। मैं जला हृदय में अग्नि दहा करता हूँ। अब कहते हैं मेरे हृदय में एक अग्नि जल रही है। अग्नि का मतलब यहाँ पे है अपनी प्रिय से बिछुड़ने का जो दुख है वो आग। कहते हैं मैं उस प्रेम रूपी आग में दहा करता हूँ। दहा का मतलब जलता रहता हूँ। मेरे हृदय के अंदर प्रेम तो है, लेकिन वो प्रेम की जो पीड़ा है, जो दुख है, जो दर्द है, वो मुझे कचोटता रहता है, मेरे हृदय को जलाता रहता है, मेरे हृदय को तड़फाता रहता है। कहते हैं मैं फिर भी उस हृदय में उस पीड़ा रूपी आग को लिए हुए घूम रहा हूँ और उसमें अपने आप ही धधकता रहता हूँ, अपने आप ही जलता भुनता रहता हूँ। सुख दुख दोनों में मग्न रहा करता हूँ, फिर भी मैं अपनी पीड़ा किसी को कहता नहीं, सुख हो चाहे दुख हो, क्योंकि ये तो जीवन है, चलना पड़ेगा, सहज भाव से जीना पड़ेगा, इसी का नाम जीवन है। इसलिए सुख दुख दोनों में मैं मग्न रहता हूँ, मस्त रहता हूँ, मुझे किसी की कोई परवाह नहीं है।
जग भव सागर तरने को नाव बनाए। ये जो संसार है भव सागर, इस जीवन रूपी सागर से तरने को पार लगाने के लिए, जाने के लिए, इस संसार से बेड़ा पार करने के लिए संसार नाव बनाता है। नाव का मतलब यहाँ पर अलग अलग तरीके अपनाता है। ये संसार, ये जो संसार है, ये इस संसार से पीछा छुड़ाने के लिए, यानी समाज के जो लोग हैं, जो मनुष्य है, वो इस संसार रूपी जीवन से पीछा छुड़ाने के लिए कई तरह के तरीके अपनाता है, नाव का सहारा लेता है, कई तरीकों का सहारा लेता है। लेकिन मुझे उनकी ज़रूरत नहीं है, मुझे किसी सहारे की ज़रूरत नहीं है, मुझे ना लोभ लालच कुछ भी नहीं चाहिए। मैं भव मौजों पर मस्त बहा करता हूँ। कहते मैं तो संसार रूपी सागर में घुसता ही नहीं, अर्थात मैं संसारिक विषय वासनाओं में डूबता ही नहीं हूँ, मुझे उसकी ज़रूरत ही नहीं है। अगर मैं गहराई में जाऊँगा तभी तो मुझे नाव की ज़रूरत पड़ेगी, तभी तो मुझे किसी सहारे की ज़रूरत पड़ेगी, इसलिए मैं तो संसार के भीतर डूबने की कोशिश ही नहीं करता था, संसारिक विषय वासनाओं से बहुत दूर हूँ। मैं भव मौजों पर मस्त बहा करता हूँ। मैं तो भव मौजों, भव मौजों का मतलब है किनारे पर मस्त बहा करता हूँ। मैं तो बिल्कुल संसार से किनारा करके, अर्थात संसार से अलग होकर, क्योंकि ये संसार अच्छा नहीं है, स्वार्थी है, मतलबी है, ठीक है, इसलिए ये संसार अच्छा नहीं है, मुझे नहीं भाता, मुझे अच्छा नहीं लगता, इसलिए मैं तो किनारे पर ही, इससे किनारा करके ही मैं तो किनारे पे ही मस्त बह रहा हूँ, अपने प्रेम के साथ जी रहा हूँ। मैं यौवन का उन्माद लिए फिरता हूँ। कवि कहता है मैं युवा हूँ, और युवा में क्या है, जवानी का जोश होता है, उन्माद का मतलब जोश। कहते हैं मैं युवा हूँ और मैं जवानी का जोश लिए हुए जी रहा हूँ, अपनी जवानी का जोश लिए हुए जी रहा हूँ। उन्मादों में अवसाद लिए फिरता हूँ। मेरे हृदय के अंदर आज भी जवानी की मस्ती है, जोश है, इतना मस्त होकर भी मैं जीवन यापन कर रहा हूँ, लेकिन इसी जवानी के बीच में, अर्थात इसी जोश के बीच में मेरे मन के अंदर अवसाद भी भरा पड़ा है। अवसाद का मतलब होता है बेटा दुख, पीड़ा। कहते खुश दिखाई देता हूँ मैं, जवानी की मस्ती है, जोश है, लेकिन फिर भी मेरे मन के अंदर जो जवानी के पागलपन में मेरे को अनेक दुख समाये हुए हैं, मेरे हृदय के अंदर अनेक पीड़ाएं मेरे हृदय के अंदर समाई हुई हैं। अब वो कहता है कि मैंने जवानी में किसी से प्रेम करके उसकी यादों को अपने हृदय में सजाया हुआ है, इसलिए मुझे दुख होता है, यानी उसे वो मुझे छोड़ के जा चुकी है, इसलिए उसकी पीड़ा, उसका दुख मेरे मन के अंदर बसा है। मैं जवान हूँ, जवानी है, जोश है, उतना ही है, लेकिन फिर भी मेरे मन के अंदर एक दुख है, एक पीड़ा है जो मैं किसी को बता नहीं सकता। <clears throat> जो मुझको बाहर हंसा भीतर रुलाती है। अब युवा हूँ तो हंसता हूँ, जीता हूँ, मौज मस्ती भी करता हूँ और बाहर से मैं सबको हंसता हुआ प्रतीत होता हूँ, खुशहाल नज़र आता हूँ, सुखी नज़र आता हूँ, लेकिन रुलाती भीतर है। लेकिन मेरे मन के अंदर जो दुख है, जो पीड़ा है, जो उसका विरह है मेरी प्रियतमा का, इसलिए वो मुझे भीतर ही भीतर रुलाती रहती है, अर्थात मेरे मन को दुख पहुंचाती रहती है, लेकिन मैं वो दुख किसी को बताता नहीं हूँ। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि मैं हाय किसी की याद लिए फिरता हूँ। ऐसा इसलिए क्योंकि कोई था जो मेरे जीवन में आया और वो मुझे क्या है, दुख देकर चला गया। हंसता खेलता हुआ दिखाई दे रहा हूँ, लेकिन मेरे हृदय जो है वो अंदर से रो रहा है और उसकी यादें आज भी मुझे सता रही हैं, परेशान कर रही हैं, पीड़ा दे रही हैं, दुख दे रही हैं। फिर भी मैं लोगों को हंसता हुआ दिखाई देता हूँ, बाहर से लोगों को मैं खुश नज़र आता हूँ, मैं युवा हूँ, जोश से भरा हुआ हूँ, फिर भी मेरे मन के अंदर एक दुख है उसके बिछुड़ने का, उसके विरह का, जिसे मैं किसी को बता नहीं सकता। सिर्फ लोगों को बाहर से मेरा चेहरा मुस्कुराता नज़र आता है, लेकिन भीतर जो है मेरे हृदय की जो आग है वो भरी पड़ी है। इसलिए ये सब इसलिए हो रहा है क्योंकि इसके पीछे एक कारण है। कारण उसने बताया है क्यों, क्योंकि किसी की याद मेरे मन में बसी है, अर्थात उसकी प्रियतमा जो है वो चली गई है, इसलिए उसे दुख है, पीड़ा है, लेकिन वो अपने विरह और दूड़ा मतलब जो पीड़ा है वो किसी को बता नहीं सकता। कहते ये जीवन के सुख दुख हैं, ये झेलने पड़ते हैं सहज भाव से, और ऐसे ही संसार में जिया जाता है। आज इतना ही, बाकी अगली क्लास में पढ़ेंगे। तब तक घर पे रहें, सुरक्षित रहें।
Press the bell icon on the YouTube app and never miss another update.